गुड बॉर्निंग ओल उफ यू तो कल वाली वीडियो में हमने ग्रुप डिस्कॉशन चैप्टर के कोशन आंसर्स कम्प्लीट कर लिये थे और उसका में भी एक्सराइज भी किया था हमने पेज नंबर 50 पे अब आज हम करेंगे एक्सराइज और पेज नंबर 51 और 52 पे एक् इस आपको मैंने बहुत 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 बोल दिया है कि किसमें फिल करना होता है बुक में फिल करना होता है तो स्टार्ट करते हैं फ्रम पेज नंबर 51 फर्स्ट कोशन इस एड्द दा सफिक्स टी आई ओ एन अप्रोप्रियेटली तो दे फॉलोईं वर्द्स तो फॉर्म न होता है सफिक्स यह होता है कि कोई भी वोट पिसको पीछे एड्ड करते हैं जैसे किसी फुल है अपने वर्ट डिया मैं बॉल रहे हो थो किआपको पीछे्ट चाना है वह उसमें प्यूनिकल यह मतलब पईछी च्वर्द्स पीछे हम और प्रिफिक्स वर्द के आगें होता वो हमको word के पीछे add करके एक new word बनाना है appropriately मतलब होता है अपने किसी किसी उद्देश के लिए हम काम कर रहे है वो जिससे उसका कुछ means निकले तो ऐसे ही फालतों में add नहीं करना है मैं actual में वो word बनना चाहिए तो first word दिया है reflect क्या दिया हुआ है reflect तो reflect न हमें tion add करना है तो क्या बनेगा r e f l e c tion reflection क्या बना reflection then second concept क्या दिया हुआ हमें concept concept क्या बनेगा c o n c e p t i o n conception third is pollute pollute क्या बनेगा pollution p o double l u t i o n pollution then elect elect का बनेगा election e l e c t i o n location locate locate का बनेगा location l o c a t i o n location then act act का बनेगा action a c t i o n action क्या क्या बना है हमने reflection conception pollution election location action अब आते हैं inform पे inform क्या बनेगा information i n f o r m a add करना पड़ेगा हमको t i o n तो यह बन गया information means जानकारी then subtract क्या बनेगा subtraction s u b t r a c t i o n subtraction object का objection o b j e c t i o n objection reduce का reduction r e d u c t i o n reduction create का creation c r e a t i o n creation and the last one is collect collect का collection c o double l e c t i o n collection तो यह 12 words थे जिनमें हमने suffix set करके new words बनाए reflection conception pollution election location action information subtraction objection reduction creation and the last one is collection okay तो ऐसे हम suffix set करते हैं last में word के last में new words बनाने के लिए now the exercise on page number 51 is completed then turn your page we have a question we arrange the following words and phrases to make meaningful sentences अब हमको क्या करना है जो हमें नीचे words दिये हैं एक तो हमेंने you read करना है और एक meaningful sentence बनाना है इसे first हमारे पास example के लिए दिया है in it is easier to in swim fresh water than salty water मतलब jumble type में दिया है अब इसको arrange करके meaningful sentence कैसे बनेगा it is easier to swim in salt water than in fresh water मतलब salt it is easier to swim in salt water salt water में तेरना easy है fresh water की comparison में बनगे meaningful sentence इसी जारी किसे अब हमें बनाने rest of the four sentence first is then ordinary sea water heavier is fresh water तो इसको क्या बनेगा ordinary sea water is heavier than fresh water क्या sentence बना हमारा ordinary sea water is heavier than fresh water ordinary sea water means जो सामान ने समुद्र का पानी रहता हूँ कैसे रहता है बहर ही रहता है fresh water की comparison में second क्या दिया है water that sea of is saltier Indian ocean than of that अब इसका क्या बनाना है हमको sentence बनाना है so water of that sea is saltier than that of Indian ocean Indian ocean water of that sea is saltier than that of Indian ocean मतलब जो डेट सी का पानी है वो कैसा है जादा नम्कीन है जादा saltier किसके पानी से Indian ocean के पानी से अब डेट सी के होता है डेट सी एक समुद्र है मृत सागर जिसको बोला जाता है कि कहा है इसराइल में है अब इसके बारे में एक तो हम डीप में नहीं जाएंगे क्योंकि काफी लंबा हो जाएगा में इसका बात यह है कि क्या है सबसे से जादा गहरा समुद्र है और इसका एक में पॉइंट यह है जो कि फेमस भी इस से रिलेटेट कि इसमें इंसान डूब नी सकता है यहां पर जोब लोग तेरने आते हों बिना डर के तेरते हैं क्योंकि इसमें माना जाता है कि वह क्या डूब नी सकते थर्ड is लिक्विज लाइटल आर्शं वोटर देश्थित से क्यों बहनेगा संंट लिक्विज आर लाइट देश्टे वाटर नएगो है इसमें संट लिक्विज उत्या डिलेश्ट अरोटर्य नए हां पानी से Now fourth is a cannot float needle water in A needle cannot float in water तो needle है सुई है पानी में नहीं तैट सकती ठीक है तो हमारे यह वाला question भी complete हो गया यह sentences आपको write करने सिर्फ book में अब आते हम next question पे Message writing Message writing Message कैसे write करते हैं आज वो समझेंगे A message is a spoken or written communication Message is a spoken or written communication Message यानि कि संदेश एक बोली या फिर लिखित संचार है अब हम देखेंगे कि message बनाने की क्या-क्या points होते हैं कि इन बातों का हमें ध्यान रटना पड़ता है जब हम message बनाते हैं When the message is written, date can be written on the left-hand side and time on the right-hand side आप क्या करना हैं? फिर message word लिखने के बाद date और time मेंचन करना हैं हमको date हम लिखेंगे left-hand side पे और time हम लिखेंगे right-hand side पे third, begin with a brief salutation begin with a brief salutation salutation means होता है अभिवादन, greeting करना है तो हमें किस के साथ start करना है message? greeting के साथ start करना है जैसे लिखा है अरुन और dear uncle write the name of the person for whom the message is meant मतलब किस का name लिखना है? हमको उस person का name लिखना है जिसके लिए हम message लिख रहे हैं write all the important points, do not add anything of your own clearly mention the name of the person who has given the message हमको क्या करना है? सारे important points write करने है अपना कुछ भी add नहीं करना है कि अपने मन से हम add कर दे और उस person का name बिलकुल clear रखना है जिसने message दिया है या फिर लिखा है now the name signature of the person who has written the message should be put at the end of the message अब name या फिर signature उस person का होना चाहिए message के end में जिसने message write किया है be precise and informative body of the message should not exceed 50 words be precise and informative body of the message should not exceed 50 words हमको कैसा बनना है precise मतलब exact और जानकारी पून मतलब जो भी हम message लिखने है वो exact होना अच्छी और जो हम information देने जा रहे हो भी clear होनी चाहिए body of the message should not exceed 50 words मतलब जो हम message write कर रहे हैं उसमें वो 50 words से ज्यादा का नहीं होना चाहिए ठीक है तो message write करते वक्त हमको यह सारे important points ज्याद रखने और यह जो हमने question किया वो हम करेंगे सिर्फ book में और rest of the work we will do in the next video thank you